उत्तर प्रदेश के बहराइच जिले के बलहा विधानसभा के कुडवा पर स्थित भाजपा कार्यालय पर बलहा विधायक सरोज सोनकर ने की प्रेस वार्ता। हम आपको बता दें कि विधायक बलहा ने प्रेस वार्ता कर महिला आरक्षण विधेयक बिल पास होने पर दिया वक्तव्य। बलहा विधायक सरोज सोनकर ने कहा, अब तक 70 वर्षों से क्यों नहीं मिला महिलाओं को सम्मान। उन्होंने ये भी कहा, मोदी सरकार में 33% आरक्षण मिलने के साथ ही महिलाओं की सभी क्षेत्रों में होगी अब भागीदारी। बलहा विधायक सरोज सोनकर ने कहा कि जिस घर में नारियों की पूजा की जाती है उसी घर में देवताओं का वास होता है। बलहा विधायक ने कहा, जहां नारियों का सम्मान नहीं होता वह घर वह देश विघटन की तरफ चला जाता है। इसी खुशी को हम शब्दों में नहीं बयां कर सकते हैं। भाजपा पार्टी द्वारा पहले से ही नारियों का सम्मान किया जाता है। हमारे बहराइच जिले में दो महिला विधायक व एक एमएलसी पार्टी द्वारा निर्वाचित हैं। उन्होंने ये भी कहा, 27 साल लड़ाई लड़ने के बाद महिलाओं को मिला है उनका अधिकार। वहीं विधायक द्वारा मीडिया कर्मियों द्वारा जन समस्याओं पर पूछे गए सवालों पर जवाब देते हुए बलहा विधायक ने कहा कि हमारे द्वारा विधानसभा में ज़्यादा से ज़्यादा जनहित में कार्य कराए गए हैं। कुछ कार्यों की जानकारी मिली है, उसको ध्यान में रखते हुए उन समस्याओं का भी समाधान जल्द से जल्द कराया जाएगा। वहां पर मौजूद महिलाओं के साथ प्रेस वार्ता के दौरान और कार्यकर्ता भी मौजूद रहे। जिस समय विधायक ने भारतीय जनता पार्टी के द्वारा केंद्र की मोदी सरकार, राज्य की योगी सरकार के द्वारा किए गए कार्यों की भी चर्चा महिलाओं के बीच में की। वहां मौजूद मीडिया कर्मियों से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि आखिरकार भारतीय जनता पार्टी की सरकार में महिलाओं को उनका अधिकार मिल गया। अब महिलाएं हर क्षेत्र में अपना प्रतिभाग कर सकती हैं। उन्होंने ये भी कहा कि अब महिलाओं का वर्चस्व और भी बढ़ जाएगा, जिससे बलहा विधायक ने विपक्षियों पर निशाना भी साधा। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार में 33% आरक्षण मिलने के साथ ही महिलाओं को सभी क्षेत्रों में अब भागीदारी हो सकेगी। उन्होंने ये भी कहा कि इस खुशी को हम शब्दों में नहीं बयां कर सकते हैं। भाजपा पार्टी द्वारा पहले से ही नारियों का सम्मान किया जाता है।